और दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। डियर स्टूडेंट, ये है इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का हिंदी का सेकेंड पेपर का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर, मॉडल पेपर। और ये वीडियो जो भी हमारे BA 5th semester के छात्र हैं उनका जो सेकेंड पेपर होने वाला है उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये इसी वर्ष 2023-24 के पेपर है। अगर आपकी परीक्षा लगी है तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इस मॉडल पेपर से। प्लस ये वीडियो जो है ना वो महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में 90% यहीं से प्रश्न आएंगे, कहीं से नहीं आएंगे। क्योंकि इन सभी प्रश्नों को मैंने तैयार कर लिया है। किन सभी प्रश्नों को जो पिछले सालों में आ चुके हैं और इस बार कई सारी यूनिवर्सिटियों में पूछे जा चुके हैं और जो आपकी परीक्षा में कल परसों आने वाले हैं, उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है यार। तो वीडियो को तो पूरा देखिए, जो जो मैं क्वेश्चन बताऊँ उनको ना तैयार मतलब तैयार करके जाइए, अगर ना आए तो आप लोग बताइए करिए। सारे सब्जेक्ट में हम यहाँ तक कि हम 75 में 60 नंबर और 65 नंबर तक के क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए आ रहे हैं, तो आप लोग समझ लीजिए कितना महत्वपूर्ण वीडियो बनाते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, पूरी सफलता मिलेगी। तो चलिए पहले जानते हैं कि 2023 और 24 का पेपर जो सेकेंड पेपर हिंदी का वो किस प्रकार का आया था। यही पेपर कल होने वाला है, ठीक है, कुछ यूनिवर्सिटियों में कल या परसों इसी हिंदी, ठीक है, सेकेंड पेपर है, इसका नाम है हिंदी का राष्टीय काव्य और हिंदी का राष्ट्रीय काव्य का आपका पेपर है। तो वीडियो को तो देखिए पूरा यार, छोड़िए मत एक भी पॉइंट, ठीक है। सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, फिर हम आएंगे लघु, फिर दीर्घ की ओर, ठीक है। तो भैया पहला प्रश्न पूछा गया है अति लघुत्तरीय का 2023 और 24 के सेशन के हिंदी के सेकंड पेपर में कि चंदर बरदाई स्वाधीन जात की उठती हुई ठीक है उमंगों एवं आकांक्षाओं को चित्रित करने वाली कवि है, इस कथन का औचित्य स्पष्ट कीजिए। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, चंदर बरदाई से जुड़ा एक क्वेश्चन गारंटी के साथ फंसेगा, ठीक है। अब कौन फंसेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। करीब करीब 2-3 प्रकार के क्वेश्चन आते हैं चंदर बरदाई जी से जुड़े, ठीक है, वो हमेशा आते हैं और आपके बीच हम पढ़ेंगे 100% फंसेंगे, ठीक है। तो आपको जोर तैयार कर लेना है, ठीक है। और चंदर बरदाई से जुड़े 2-3 क्वेश्चनों का उत्तर मैंने तैयार किया जो कि आप लोगों के समक्ष अभी प्रस्तुत करूंगा, तो ध्यान से वीडियो देखते रहिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है अति लघुत्तरीय का कि भैया उद्देश्य, संदेश और प्रयोजन की दृष्टि से कथमास वध की विवेचना कीजिए। महत्वपूर्ण नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, बाकी आपकी इच्छा तो आप तैयार कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण है इसलिए हम इसको इग्नोर करेंगे। थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा क्योंकि छात्रों के द्वारा क्वेश्चन पेपर भेजे गए हैं तो हम आपको पढ़ के सुना दे रहे हैं क्वेश्चन। लिखा है कि वीर गाथा काल की सामान्य परिस्थितियों का उल्लेख करते हुए उस युग में रचित साहित्य की विशेषताएं बतलाइए। यानी कि जो वीर गाथा काल है जिसको आप लोग आदिकाल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, तो इसकी कुछ जो ठीक इसकी जो सामान्य जो कुछ कंडीशन है, कुछ परिस्थितियां हैं, उनके बारे में लिखना है, ठीक है। और इसमें रचित जो रचनाएं हैं, ठीक है, किसमें, आदिकाल या फिर वीर गाथा काल में, उनकी कुछ विशेषताएं बताना है बस। कितने शब्दों में लिखना, 50 से 100 शब्दों के बीच ही लिखना, क्योंकि 2 से 3 ही नंबर मिलते अति लघुत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने पे, ठीक है। लेकिन महत्वपूर्ण है, आएगा आदिकाल और वीर गाथा से जुड़ा क्वेश्चन। अगला है कि तुलसी का समस्त काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो तुलसीदास जी से भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा, तो कुल मिला के तुलसीदास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय प्लस इनकी जो काव्य रचनाएं हैं और इनका जो साहित्यिक जीवन है उससे जुड़े आपको क्वेश्चन तैयार करना है, जो कि आगे पीडीएफ में इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको, मतलब कि इन कवियों से जुड़े क्वेश्चन का उत्तर आपको मिलेगा भी, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया केशवदास जी से जुड़ा है कि आचार्य केशव दास द्वारा रचित या फिर कृत अंगद रावण संवाद का विवेचन कीजिए, ठीक है। तो केशव दास जी से भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं कि यही आएगा, लेकिन कोई ना कोई क्वेश्चन फंसेगा जरूर, तो इनका जीवन परिचय जरूर तैयार कर रखेंगे, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार पॉपुलर मतलब कि कई बार आ चुका है, जो कि चंद्र बरदाई और जगनिक के प्रमुख ग्रंथ बताइए। ये क्वेश्चन कह रहा है कि चंद्र बरदाई एक प्रमुख कौन है, कवि हैं, और जगनिक भी प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आप लोगों को उत्तर देना है, ठीक है। बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है और कई बार आ चुका है। जैसे कि चंद्र बरदाई जी हैं और इनके ग्रंथ का नाम लिखना, और जगनिक ये भी दोनों कवि हैं, ठीक है। तो इन दोनों कवियों के एक एक ग्रंथों के नाम लिखना है। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, चंद्र बरदाई जी का जो ग्रंथ है, ठीक है, नम, नम, ठीक है, एक ग्रंथ का नाम लिखना है पृथ्वीराज रासो। चंद्र बरदाई का जो एक प्रमुख ग्रंथ है, हालांकि बहुत सारे हैं लेकिन जो प्रमुख है नंबर एक, एक ही लिखने के लिए बोला तो वो है पृथ्वी, पृथ्वीराज रासो, ठीक है। चंद्र बरदाई का प्रमुख, अ, जो ग्रंथ है वो कौन है, पृथ्वीराज रासो। और जगनिक का जो है वो परमाल रासो है। क्या है, परमाल रासो, इस बात को ध्यान रखेंगे, परमाल रासो जगनिक जी का प्रमुख ग्रंथ है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पुष्प की अभिलाषा में कवि क्या संदेश देना चाहते हैं। ये फिर आपके सिलेबस से अकॉर्डिंग, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, आपकी इच्छा तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि अरुण या मधुमेह देश हमारा किसकी रचना है, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। और अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जब तक मुझे देखा है, जब मुझे जहाँ तक जानकारी, ये क्वेश्चन हमेशा फंसा है कि चेतक की वीरता में कवि का क्या संदेश देना चाहता, मतलब कवि क्या संदेश देना चाहता है उसके बारे में बताना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, इसका उत्तर आपको हमारी महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको जरूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। हम इस मॉडल पेपर से वो सारे क्वेश्चन आपको सिलेक्ट करा रहे हैं जो आपकी परीक्षा में आने की संभावना है, ठीक है, ताकि आप उनको तैयार करके जाएँ तो आपको हेल्प मिल जाएगी। क्योंकि क्वेश्चन तो भैया बहुत सारे होते हैं, हज़ारों क्वेश्चन है, लेकिन आप कौन से तैयार करके जाएंगे, हज़ार तो तैयार नहीं कर पाएंगे, तो कौन कौन से आने की संभावना वो हम आपको बता रहे हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि भैया कभी कदम मिलाकर चलना होगा क्यों कहता है। ये कभी कदार आता, मेरे अकॉर्डिंग फिलहाल महत्वपूर्ण नहीं कि ये आ सकता है इस बार, लेकिन पिछले सालों में एक आध बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन, ठीक है। अब आ जाएंगे हम लघुत्तरे की ओर। लघुत्तरे में पहला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर, जिसके बारे में आपको तैयार करके जरूर जाना है। क्वेश्चन कह रहा है कि छायावादी कवि, सॉरी छायावादी काव्य यानी कि छायावाद की जो रचनाएं कविताएं उसमें राष्ट्र चेतना का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, यानी कि छायावादी जो युग है इसमें जो रचनाएं हैं वो राष्ट्र को लेकर यानी कि देश के प्रेम को लेकर किस प्रकार बताई गई हैं उन रचनाओं में किसी चीज़ के बारे में, वो आपको लिखना है, स्वरूप के बारे में लिखना। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है भैया कि राष्ट्रीय काव्य धारा में मैथिली शरण गुप्त का स्थान निर्धारित कीजिए, यानी कि जो राष्ट्रीय काव्य धारा यानी कि राष्ट्र को लेकर जो रचनाएं हैं, ठीक है, उसमें जो हमारे प्रमुख कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं, इनका क्या स्थान है, इन्होंने किस प्रकार देशभक्ति दिखाई और राष्ट्र के प्रति देश, ठीक है, राष्ट्र के प्रति या फिर देश के हित में रचनाएं रची हैं और कहाँ तक इनकी रचनाओं में देश प्रेम दिखता है, राष्ट्रहित दिखती है, वो आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उम्मीद पूरी है कि फंसेगा फंसेगा।
सेम उसी तरह हमारे प्रमुख कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी से जुड़ा क्वेश्चन कि निराला काव्य में राष्ट्रीयता का स्वर पर विस्तार पूर्वक प्रकाश डाली, यानी कि कुछ रचनाएँ ऐसी हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जो राष्ट्र को लेकर है, यानी कि राष्ट्र के हित में बताई गई कि भैया कि एक देश से कैसे प्रेम करना चाहिए, देश के हित में कैसे कार्य करना चाहिए, देश के लिए कैसे अपने पूरे जीवन को समर्पण करने के लिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए, उन सब चीज़ों के बारे में इनकी रचनाओं में बताया गया है। वही सब आपको लिखना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी। दोनों में से एक फंसेगा, गारंटी है, हो सकता है दोनों फंस जाए तो बहुत ही अच्छी बात, लेकिन एक तो पक्का फंसेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आप परीक्षा देकर आइएगा तब बताइए, क्योंकि भाई जो जो हम प्रश्न बता देते हैं वो परीक्षा में फंस जाते हैं, आप लोग जानते भी होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन जागरण संबंधी आधुनिक काव्य धारा में दिनकर का स्थान निर्धारित कीजिए, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं, या फिर क्वेश्चन ऐसा तैयार कर सकते हैं कि जो हमारे रामधारी सिंह दिनकर जी, दिनकर का पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर, तो रामधारी सिंह दिनकर की जो राष्ट्र के प्रति जो कविताएँ हैं राष्ट्र काव्य धारा की, उनके बारे में आपको लिखना है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि या फिर आप क्वेश्चन हो सकता है कि ठीक है, ए, ए, मतलब कि राष्ट्र की रचनाओं में क्या स्थान है रामधारी सिंह दिनकर जी का, किस प्रकार की रचनाएँ देश के लिए हित होती हैं, हितकारी होती हैं, उस प्रकार आपको लिखना है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, फंसेगा, उम्मीद है इनमें तीनों में से एक क्वेश्चन तो फंसेगा, लेकिन दो की ज़्यादा चांस है, ये वाला और ये वाला का, ठीक है, तीन नंबर चार नंबर। अगला क्वेश्चन आ जाएगा दीर्घ उत्तर। अब दीर्घ उत्तर में करीब करीब आप लोगों को मालूम है कि कितने शब्दों में उत्तर देना होता है, आठ सौ शब्दों में उत्तर देना होता है। तो भैया पहला प्रश्न है कि खड़ी बोली की काव्य धारा में अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का स्थान निर्धारित कीजिए। तो सेम ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इनका भी क्वेश्चन वही कह रहा है कि भैया खड़ी बोली के काव्य धारा में, ध्यान देंगे, खड़ी बोली के काव्य धारा में क्या योगदान रहा है जो कवि है अयोध्या सिंह उपाध्याय, ठीक, उसके बारे में लिखना है। तो इन्होंने खड़ी बोली में अपना क्या योगदान दिया, किस प्रकार की रचनाएँ खड़ी बोली में इन्होंने रची हैं, ठीक है, और किस प्रकार खड़ी बोली को इन्होंने आगे बढ़ाया है, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। कुल मिला के अयोध्या सिंह उपाध्याय जी की जो भी कुछ रचनाएँ हैं, जो भी कृतियाँ हैं, उनमें खड़ी बोली में जो रचनाएँ हैं, ठीक है, उनके बारे में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है कि उन्होंने खड़ी बोली के बारे में क्या बताया है और खड़ी बोली के बारे में एक अच्छे से इन्होंने एक्सप्लेन किया है, लोगों तक पहुंचाया है, ठीक है, ये आपको बताना है कि इन्होंने क्या अपना स्थान बनाया है, ठीक है, किस प्रकार, वो लिखना है। अगला प्रश्न है कि माखनलाल चतुर्वेदी के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर विस्तार पूर्वक प्रकाश डालिए। इस क्वेश्चन का सिंपल सा मतलब यही है कि इनका पूरा का पूरा जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय आपको देना है बस, ओके। अगला क्वेश्चन भी ये फंसेगा पक्का, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है, जो महिला कवयित्री है, इनमें से एक क्वेश्चन पक्का फंसता है, ठीक है। सुभद्रा कुमारी चौहान औज और ठीक है वीरत्व की कवयित्री है, सोदाहरण प्रमाणित कीजिए। ये क्वेश्चन आने की पूरी उम्मीद है, लेकिन गारंटी नहीं है कि आएगा ही आएगा, लेकिन नब्बे प्रतिशत उम्मीद है आएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार आपकी भी परीक्षा में मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं इस मॉडल पेपर से जो कि आपकी परीक्षा में आएंगे। सारे तो नहीं आएंगे तो मैं पहले बता दे रहा हूँ, लेकिन कुछ क्वेश्चन है जैसे कि छायावादी युग से जुड़े, ठीक है, राष्ट्रीय काव्य से जुड़े और प्लस आद वीर गाथा काल से जुड़े, ठीक है, और चंद्र बरदाई से जुड़े, निराला जी से जुड़े, मैथिली शरण गुप्त जी से जुड़े, ठीक है, और खड़ी बोली या फिर सुभद्रा कुमारी चौहान जी से जुड़े एक, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और इनका उत्तर आगे जो हमारी पीडीएफ आने जा रही है इसी में लगभग लगभग प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। सभी का नहीं मिलेगा लेकिन कुछ क्वेश्चनों को मिल जाएगा, जिनका नहीं मिलेगा आप इंटरनेट से सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, अब हम आ जाएंगे क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज पे। आपको आगे जितने भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे उनका क्वेश्चन भी है और उसका उत्तर भी है। ये आप सभी के लिए हम करते हैं, कोई यूट्यूब पे ऐसा नहीं है जो आपको क्वेश्चन भी दे, आंसर भी दे और आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करे। ऐसा कोई है? आप लोग खुद ही यूट्यूब पर ढूंढ डालिए, अगर कोई होगा तो बता दीजिए कमेंट में, हाँ कि सर ये बंदा है, ये हमें क्वेश्चन आंसर भी देता, पीडीएफ भी देता, ढूंढ के कोई बताइए अगर है ऐसा तो। हम हर सब्जेक्ट की आप लोगों के समस्त क्वेश्चन प्रस्तुत करते हैं, कौन-कौन से आएंगे वो प्रस्तुत करते हैं, प्लस उसका हम क्वेश्चन आंसर भी आप लोगों, मतलब कि क्वेश्चन के साथ साथ उसका उत्तर भी तैयार करते हैं, वो भी आपको देते हैं। ये नहीं कि हम इसको बता दें, पीडीएफ सहित देते हैं, ये आप सभी को अच्छे से मालूम ही है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मतलब कि इसमें से कुछ पीडीएफ के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में आने की उम्मीद है, छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियां, यानी कि छायावादी जो युग है इसमें क्या विशेषताएं हैं, जो रचनाएं हैं छायावाद की उसमें क्या विशेषताएं, उसके बारे में लिखना है। तो छायावाद की जो रचना है उसमें सौंदर्य भावना है, यानी कि सुंदरता बहुत है, प्रेम भाव है, यानी कि प्रेम की भावना के प्रति एक रचनाएं रची गई हैं, मानवता है, ठीक है, इंसानियत, जैसे कि इंसानियत की बात करें तो हमने आपको मतलब वीडियो बना के क्वेश्चन आंसर पीडीएफ दे दी, और आपकी भी मानवता बनती है कि जब पेपर हो जाए तो उसको पेपर को जो है वो हमारे पास क्लियर क्लियर खींच के हमारे व्हाट्सएप पे डाल दें, ये होता है मानवता, ठीक है। तो मानवता दृष्टिकोण से प्रकृति के रम्य रूपों की रचना की, यानी कि प्रकृति को किसी न किसी रूप में मानकर कुछ रचनाएं रची गई हैं। कामनीय कल्पना है, रहस्य भावना है, ठीक है, दार्शनिक चिंतन है, ये कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं छायावादी युग की, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि जो छायावाद वाद युग की जो रचनाएं हैं उनकी, ठीक है। तो दोनों प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं, लेकिन दोनों का उत्तर एक ही रहेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कह रहा है कि भैया पुष्प की अभिलाषा कविता के रचनाकार के नाम लिखें। तो पुष्प की अभिलाषा एक कविता है, ठीक है, जो कि आपके BA 5th semester के सेकेंड पेपर में, ठीक है, इस सिलेबस है, ठीक है, पुष्प की अभिलाषा। और पुष्प की अभिलाषा जो है इसके रचनाकार हैं माखनलाल चतुर्वेदी जी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। अब यहाँ पर हमारे प्रमुख कवयित्री जो हैं सुभद्रा कुमारी का जन्म कब हुआ था उनके बारे में बेसिक सा परिचय, तो ध्यान से सुनेंगे। सुभद्रा कुमारी चौहान का जो जन्म है वो काव्य सेनानी और स्वतंत्र कोकिला जैसे उपनामों में विख्यात सुभद्रा कुमारी चौहान को जो जन्म है वो 16 अगस्त 1904 ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म? चार सॉरी 16 अगस्त 1904 को नाग पंचमी के दिन प्रयागराज, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है, इलाहाबाद के निकट निहालपुर गांव में हुआ था। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। तो इससे जुड़ा क्वेश्चन उम्मीद है आने की। अगला प्रश्न भी बहुत ही पॉपुलर है कि हमारे जयशंकर प्रसाद जी का काव्य संसार, यानी कि जो रचनाएं रची हैं इन्होंने, रचनाएं किस प्रकार की रचनी है, कौन-कौन सी रचनाएं इनकी पॉपुलर हुई हैं, कौन-कौन सी रचनाएं किस प्रकार लिखी गई हैं, ठीक है, उनमें किस चीज़ के बारे में महत्व दी गई है, किस चीज़ के बारे में बताया गया है, यानी पूरी पूरी इनकी जो रचनाएं हैं, कृतियां हैं, उनके बारे में ये क्वेश्चन है कि प्रसाद जी के काव्य संसार यानी रचनाओं का जो इनका पूरा का पूरा संसार है उसके बारे में बताइए, ठीक है। तो जय यदि जयशंकर प्रसाद की काव्य कृतियों के समग्र विकास को तीन चरणों में विभाजित करें तो पाएंगे कि चित्राधार, कानन कुसुम, महाराणा का महत्व, करुणालय, प्रेम पथिक एवं झरना पहले चरण में आती है तथा इनकी रचनाएं कुछ हैं। कामायनी तीसरे चरण में लिखी गई है, ठीक है, ओके। और चित्राधार में जो रचना इनकी है हमारे जयशंकर प्रसाद जी की, इसमें ब्रज भाषा की कविताएं संकलित हैं। कानन कुसुम की जो रचनाएं हैं इसमें प्रायः, ठीक है, इतिवृत्तात्मकता मिलेगी। और महाराणा का महत्व ये कृति है अतुल कांत छंदों में लिखी गई है, ठीक है। और प्रेम पथिक की भाव प्रवृद्धि में विस्तार दिखाई देता है। झरना से छायावाद का आरंभ माना जाता है, यानी कि छायावाद जो युग है इसकी जो शुरुआत है वो जयशंकर प्रसाद जी की रचना किससे माना जाता है? जयशंकर प्रसाद की रचना से कौन सी रचना से बताइए कमेंट सेक्शन में। झरना से, ठीक है। आंसू यानी आंसू भी हमारे जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, ठीक है। तो आंसू प्रसाद का अत्यंतम विरह काव्य है। लहर में प्रसाद के अनेक प्रतिनिधि गीत संकलित है। कामायनी में सर्वा सर ठीक है, सर्वांगपूर्ण जीवन दर्शन, नारी पुरुष का संपूर्ण चित्रण और नवीन परिस्थितियों का व्यापक निरूपण किया गया है। किस रचना में? कामायनी। कामायनी एक प्रकार के क्या है? महाकाव्य है। कौन सी रचना है? महाकाव्य टाइप की, और किसकी है? हमारे प्रमुख कवि जयशंकर प्रसाद जी की। तो इस प्रकार इनका जीवन यानी कि इनकी जो काव्य संसार है, काव्य का जीवन है, कुछ इस प्रकार रहा। इन्होंने इस प्रकार की रचनाएं रची हैं और ये बहुत ही हेल्पफुल साबित हुई हैं, ठीक है, हमारे कल्चर के लिए, हमारे रीति रिवाज के लिए, हमारे समाज के लिए, ठीक है। इनसे लोग बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन लेते हैं और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन जो कि आज आप लोग पढ़ते भी, हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जीवन परिचय बता दीजिए। तो उत्तर लिखेंगे कि डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा कि भैया निराला जी का जो जन्म है वो माघ शुक्ल गेरा, ठीक है, संबत पंद्रह सॉरी संबत उन्नीस सौ पंचा ओए सॉरी सॉरी हाँ एक मिनट। निराला जी ने कहा कि इनका जन्म जो है वो माघ शुक्ल के गेरा संबत 1955 तदनुसार अगर सन की बात करें संबत इनका 1955 है और सन की बात करें तो उनतीस फरवरी अठारह सौ निन्यानवे को राम सहाय तिवारी के घर में निराला जी का जन्म हुआ था, ठीक है। श्रेष्ठवादी आलोचक आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के वाजपेयी के अनुसार इनका जन्म यानी कि निराला जी का जो जन्म है वो उन्नीस सौ ग्यारह में निराला जी का मतलब कि मतलब कि इनका जो विवाह के बारे में बता रहे हैं नंदलाल वाजपेयी जी, कह रहे हैं कि इनका जो विवाह है वो उन्नीस सौ कब हुआ था, ग्यारह में, ठीक है। रायबरेली जिले के डलमऊ नामक स्थान के निवासी राम दयाल दुबे की पुत्री मनोहर, ठीक है, मनोहरा देवी से संपन्न हुआ था। निराला जी की पुत्री सरोज का विवाह 1930 में श्री शिखर द्विवेदी के साथ हुआ था। लंबी बीमारी के बाद सन 1935 में सरोज की मृत्यु हो गई थी। निराला जी का देहावसान 15 अक्टूबर 1961 रविवार को चित्रकार कमला शंकर के दारागंज इलाहाबाद वाले मकान में प्राय नौ बजकर तेईस मिनट पर हुआ। तो पूरा का पूरा इनका <laughs> जीवन परिचय दिया गया, कब जन्म हुआ, कब इनकी मृत्यु, कितने बज के कितने मिनट पर की, उसकी भी जानकारी है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन आएगा, उम्मीद पूरी है। द्विवेदी युग से जुड़ा भी क्वेश्चन आएगा, मतलब द्विवेदी युग से जुड़ा और प्लस जो द्विवेदी हमारे महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, इनसे भी जुड़ा क्वेश्चन आता है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि द्विवेदी जो युग है इसमें जो रचनाएं रची गई हैं उसमें कुछ विशेषताएं हैं, उनके बारे में बताइए। तो इसमें तीन विशेषताएं दी गई, ध्यान रखेंगे। पहला है कि वर्णन प्रधान ने अतीत गौरव का बखान किया गया है द्विवेदी युग की रचनाओं में, और दूसरा है कि आदर्शवादिता है और देश प्रेम है, यानी कि देश के प्रति रचनाएं रची गई हैं, ये सब देखने को मिलता है, ठीक है। ओके, इस प्रकार प्रश्न आएंगे। अगला प्रश्न है कि भैया हरिऔध का जन्म कब हुआ था? तो हरिऔध जो कि बहुत ही पॉपुलर कवि हैं, इनका जो जन्म है वो पंद्रह अप्रैल अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को निजामाबाद जनपद आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ था। हरिऔध जी किस युग के कवि हैं, ये क्वेश्चन आ जाए तो हरिऔध जी जो है वो द्विवेदी युग के कवि हैं। हरिऔध द्वारा रचित दो महाकाव्यों के नाम लिखें, तो ये क्वेश्चन लिख दीजिएगा कि प्रिय प्रवास और वैदेही वनवास, ये दो प्रमुख महाकाव्य है हमारे हरिऔध जी के, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि छायावाद से जुड़ा क्वेश्चन है कि भैया छायावाद की उत्पत्ति कैसे हुई, छायावाद युग की, और इसका विकास कैसे कैसे हुआ, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। देश में जब स्वतंत्रता संग्राम अपनी चरम सीमा पर था, था, ठीक है, तो चारों तरफ अंग्रेजों का दमन चक्र सक्रिय था। उस समय साहित्य जगत में एक ऐसा वर्ग मतलब कि एक्टिव हुआ, क्रियाशील हुआ, जो जीवन जगत से दूर रहकर हिंदी काव्य की एक विशिष्ट, ठीक है, परिपाटी का निर्माण कर रहा था। मतलब कि इधर हमारे देश को आज़ादी करने में लोग लगे थे और उधर एक हिंदी साहित्य का अलग ही पूरा माहौल चल रहा था, और तभी से इसकी शुरुआत हुई है छायावाद युग की, ठीक है। तो इसके बारे में आप तैयार कर लेंगे, पूरा डिटेल दिया गया है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि छायावाद के चार स्तंभ का क्या अर्थ है, ये क्वेश्चन आ जाता है कई बार, ठीक है। तो छायावाद के चार स्तंभ में कुछ कवि हैं, वही छायावाद के स्तंभ हैं, ठीक है। तो छायावाद के चार स्तंभ है जिसमें से हमारे जयशंकर प्रसाद जी हैं और सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, महादेवी वर्मा जी हैं। ये छायावाद के चार स्तंभ है, कई बार आ चुका है तो ध्यान रखेंगे, ठीक है।
ओके, अगला क्वेश्चन है कि छायावाद के बृहत्तरीय कवियों के नाम लिखिए, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, देखिए सेम वही कवि हैं। अगला क्वेश्चन है कि छायावाद के प्रमुख कवि हों उनकी रचनाएं बताइए, यानी कि छायावाद युग के कौन-कौन से कवि हैं और उन कवियों की कौन-कौन सी रचनाएं हैं। तो जयशंकर प्रसाद जी छायावाद के कवि हैं और इनकी रचना झरना है, आंसू है, लहर है, कामायनी है। सुमित्रा नंदन जी भी छायावाद युग के कवि हैं, कवि हैं और इनकी रचना है वीणा, ठीक है, पल्लो, गुंजन और ग्रंथ। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ये भी छायावाद के कवि हैं, इनकी रचना परिमाल, गीतिका, अनामिका है, ठीक है। और महादेवी वर्मा जी ये भी छायावाद की कवि, इनकी रचना यानी कि कृतियां हैं निहार, रस्म, नीरजा, संध्या गीत। रामकुमार वर्मा जी भी छायावाद की कवि हैं, इनकी भी रचना है अंजल, रूप राशि, चित्ररेखा। ये कुछ प्रमुख कवि मतलब कि कुछ रचनाएं हैं इनकी। काव्य काल की कुछ विशेषताएं, ये भी कभी कदार आ जाता है, जिस पर भी आपको थोड़ा फोकस कर लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन गुरु गोविंद से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, इस बात को तय है, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो गुरु गोविंद से जुड़ा एक दो क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं। तो सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु गोविंद सिंह का जो जन्म है वो 22 सितंबर सोलह सौ छाछठ ईस्वी को पटना बिहार में हुआ था, ठीक है। और गुरु गोविंद सिंह की कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो कि आप लोग को पढ़ लेना, कई बार आ चुका है। गुरु गोविंद से जुड़ा क्वेश्चन एक फंसेगा, नब्बे प्रतिशत उम्मीद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि भारतेंदु युग के प्रमुख दो कवियों के नाम लिखेंगे। तो भारतेंदु युग की दो प्रमुख कवि हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी स्वयं है और प्रताप नारायण मिश्र जी हैं। तो भारतेंदु युग की जो रचना है या फिर कृतियां हैं उनमें क्या विशेषता है? तो भारतेंदु की जो रचनाएं रची गई उसमें भावात्मक मतलब कि भाव देखने को मिलता है, भावात्मक टाइप की कविता लिखी गई है और कविता में राष्ट्रीयता यानी कि देश के हित में या फिर देश के ऊपर रचनाएं रची गई हैं या फिर राष्ट्रीयता, समन्वय एवं समर्पण आदि के संदेश निहित हैं, ठीक है, भारतेंदु की जो रचनाएं हैं उसमें। तो ये कुछ आप लोग इस प्रकार लिखेंगे विशेषताएं, ठीक है, भारतेंदु युग की। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों के नाम लिखेंगे। तो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं जिनमें से मैथिली शरण गुप्त जी हैं, अयोध्या सिंह हरिऔध जी हैं, ठीक है, राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, श्रीधर पाठक जी हैं। इस प्रकार के कवि आप लिखेंगे जो कि द्विवेदी युग के कवि हैं। आदिकाल को विद्वानों ने किन किन नामों से पुकारा है, कई बार प्रश्न आ चुका है, जिस पे आपको जरूर ध्यान देना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बारह रचनाओं को आधार रूप में प्रस्तुत करते हुए वीर गाथा का नाम स्वीकार किया, यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि भैया हम आदिकाल को वीर गाथा नाम कहेंगे। वहीं पर डॉक्टर गिरिशन ने कहा कि हम भैया चरण काल कहेंगे आदिकाल को। मिश्र बंधु कुछ लोग थे, उन्होंने कहा कि भैया हम आदिकाल को प्रारंभिक काल कहेंगे। वहीं पर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी और डॉक्टर रसाल जी हैं, इन्होंने कहा कि भैया हम आदिकाल को आदिकाल ही नाम दे रहे हैं, ठीक है। और राम कुमार वर्मा जी ने कहा है कि भैया आदिकाल को संधिकाल के नाम से पुकारेंगे और वहीं एवं चरण काल के नाम से पुकारेंगे, ठीक है। इसी तरह अलग अलग कवि ने अलग अलग आदिकाल को अपने अपने अनुसार उसको पुकारा है, अपने अनुसार माना है। और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने भी वीर काल कहा है, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। ये क्वेश्चन हमेशा फंसता है, एक भी परीक्षा पे छूटी नहीं जिसमें ये क्वेश्चन ना आया हो और फंसेगा पक्का, ठीक है। और हिंदी का पहला कवि कौन था, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान से सुनेंगे। हिंदी का पहला कवि ठीक है, चंदर बरदाई हिंदी के पहले कवि माने जाते हैं तथा इनके द्वारा लिखा गया ग्रंथ पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी है, इस बात को ध्यान रखेंगे। आल्हाखंड से जुड़ा भी क्वेश्चन आता है तो इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। आल्हाखंड के रचयिता जगनिक नायक हैं, इन्होंने परमाल के सामंत और सहायक महोबा के आल्हा उदल को नायक, जो आल्हा उदल आप लोग सुनते नहीं है, ठीक है, नायक मानकर आल्हाखंड नामक ग्रंथ की रचना की है, जिसे लोक में आल्हा नाम से प्रसिद्धि मिली। तो इस प्रकार लिखेंगे। रेत काल के प्रमुख कवि, ध्यान से सुन लीजिए, रेत काल के प्रमुख कवि केशवदास जी हैं, बिहारी लाल जी हैं, घनानंद जी हैं, मतीराम जी हैं, भी पॉपुलर क्वेश्चन है। इसी तरह इस पीडीएफ में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो परीक्षा में कई बार पूछे जा चुके हैं और इस बार भी आपकी परीक्षा में आएंगे। ये पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पर लिंक कर देंगे, तो वहाँ पर डाउनलोड करके आप तैयारी कर लीजिएगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय जैसे आ गया, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। तो कुल मिला के आपके एग्जाम में आपको 75 नंबर का पेपर होगा, तो 70 नंबर के जो प्रश्न हैं वो इसी वीडियो से आएंगे, 100% श्योर के साथ परीक्षा देकर आइएगा, तब बताइएगा, पेपर भेज दीजिएगा। जय हिंद। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सएप का लिंक है, वहीं पर ये पीडीएफ हम डाल देंगे, जो छात्र में मैसेज करेंगे। ओके।